लाएंगे कहीं से भी ले आएंगे, सड़क से उठाकर स्टार बना दूंगा मैं, सड़क।
ये क्या हो गया भाई? लिटरली आकिब जावेद साहब ने बोला कि मैं रोड से उठा के स्टार बना दूंगा, और यही मूवी का सीन अभी पाकिस्तान क्रिकेट टीम में चल रहा है। रोड वाली बात मैं इसलिए कर रहा हूँ कि पाकिस्तान ने लिटरली जब अपनी सीरीज़ का आगाज़ किया था इंग्लैंड के साथ तो एक हाईवे वाली रोड से किया था, और जो ये लास्ट मैच जीता है वो ऑफ रोड चले गए। सेम वेन्यू पे बहुत ज़्यादा रन भी बने और स्पिनिंग ट्रैक भी बना दिया। मतलब I don't know, एक ऑब्वियस सी स्ट्रेटेजी थी जो पाकिस्तान ने अप्लाई की और पाकिस्तान उसमें सक्सेसफुल हो गया। काफ़ी सारे लोगों को शफल भी किया गया और I think so first experiment कामयाब हो गया, मगर it's too early to say कि पाकिस्तान एक राइट ट्रैक पर है। कभी कभार आप फर्स्ट विन से आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते क्या होगा। हाँ, ये कह सकते हैं कि अगर पाकिस्तान ये सीरीज़ जीत जाता है तो बहुत से लोग जो रेस्ट पे गए हैं वो करियर रीसेट पे चले जाएंगे। इस मैच को जीतने के बाद दो तीन चीज़ें हुई। पहली चीज़ तो ये कि पाकिस्तान ने अपनी 11 मैचेस की स्ट्रीक तोड़ी। लास्ट सिक्स कंसेक्यूटिव मैचेस पाकिस्तान अपने होम ग्राउंड पे हारा था। लास्ट सिक्स कंसेक्यूटिव मैचेस में दो मैच बांग्लादेश के भी थे। अब जो नेक्स्ट मैच है पाकिस्तान का इंग्लैंड से वो है रावलपिंडी में, और उस ट्रैक को इतना स्पिनिंग ट्रैक बनाना I don't think so बहुत पॉसिबल होगा, तो एक अच्छा टेस्ट देखने को मिल सकता है। मगर रावलपिंडी से याद आया कि पाकिस्तान 2001 में रावलपिंडी में ही लास्ट मैच जीता था अपना साउथ अफ्रीका से। दूसरी चीज़ ये हुई कि साजिद और नुमान ने मिलके जो 20 विकेटें ली हैं, ये 52 इयर्स पुराना रिकॉर्ड तोड़ा है। सिर्फ दो बॉलर्स ने मिलके 20 विकेट्स लिए हों किसी टेस्ट मैच में। अब जो पाकिस्तान का नेक्स्ट टूर है वो ऑस्ट्रेलिया के साथ है। ऑस्ट्रेलिया के अंदर थ्री ओडीआईज और थ्री टी ट्वेंटी के मैचेस हैं और कैप्टन डिसाइडेड नहीं है। बाबर आजम रिज़ाइन ले चुके थे और बाबर आजम भी टेस्ट मैच में उनको रेस्ट भी दिया गया। Let's see कौन कैप्टन बनता है और कौन लेके चलता है पाकिस्तान टीम को। काफ़ी अरसे से विनिंग स्ट्रीक लूज की हुई है पाकिस्तान ने। अब बात करते हैं इंडिया वर्सेस न्यूजीलैंड की। न्यूजीलैंड श्रीलंका से हारता हुआ इंडिया पहुंचा और इंडिया में पहुंचने के बाद उसने धूम मचा दी। इंडिया जब बांग्लादेश से अपनी टेस्ट सीरीज़ और टी ट्वेंटी सीरीज़ जीता तो मैं ये बात समझा था कि इंडिया को अब हराना बहुत मुश्किल है, क्योंकि मैंने कुछ न्यूज़ इस तरह की पढ़ी थी कि रोहित शर्मा चाहते हैं कि उनकी टीम में पेसर्स का एक पूल हो जो कि टेस्ट मैच में कभी भी अवेलेबल हो सकें, और स्काई चाहते हैं कि उनके पास ऑलराउंडर्स हो, जो कि सात ऑलराउंडर्स अभी भी हैं उनके पास। तो मैंने बोला कि इंडिया शायद एक अनबीटेबल स्ट्रीक की तरफ चले आए, जैसे ऑस्ट्रेलिया रिकी पॉन्टिंग की उसमें गई थी और दो कैप्टन्स डिफरेंट सोच। मगर जब न्यूजीलैंड ने स्टार्ट लिया टेस्ट मैच का, और जब मैं अभी ये वीडियो बना रहा हूँ तो न्यूजीलैंड को शायद जीतने के लिए 107 रन चाहिए, उसके बाद भी दो टेस्ट बाकी हैं और मैं गारंटी के साथ कहता हूँ कि या तो ये सीरीज़ ड्रॉ हो जाएगी या इंडिया जीत जाएगा, न्यूजीलैंड नहीं जीत पाएगा, क्योंकि इंडिया बड़ा तेज़ी से अपने आप को चेंज करता है सिचुएशन के हिसाब से। तो पहले इनिंग में 46 पे आउट होने के बाद जब इंडिया वापस बैटिंग पे आया तो एक बहुत अच्छी बैटिंग की, ऑल्दो उधर से न्यूजीलैंड ने बहुत अच्छी बैटिंग कर ली थी। तो चार ऐसे बैटर्स हैं, रोहित शर्मा, विराट कोहली, सरफराज खान और थिंक सो ऋषभ पंत। ऋषभ पंत तो शायद तीन दफ़ा 90 पे आउट हुए हैं, इंडिया के सबसे ज़्यादा नाइन्टीज़ में आउट होने वाले बैटर हैं वो। तो इन्होंने फर्स्ट इनिंग से ऑलमोस्ट डबल ट्रिपल अपना स्कोर बनाया है सेकेंड इनिंग में। इंडिया अच्छा कर गया था, मतलब नेक्स्ट मैच के लिए तैयार है इंडिया।
और इंडिया की जो नेक्स्ट सीरीज़ है वो है साउथ अफ्रीका के साथ। मैं अभी करंटली इंडिया को बेस्ट टीम रेट करता हूँ क्योंकि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप वो जीते हैं। Test most probably world test championship भी शायद जीत जाएं और बचा ओडीआई वर्ल्ड कप, देखते हैं। अब कुछ और टीमों की बात कर लेते हैं। आने वाली सीरीज़ में इंडिया साउथ अफ्रीका की सीरीज़ है, अफगानिस्तान बांग्लादेश की सीरीज़ है और एक करंट सीरीज़ चल रही है श्रीलंका की वेस्ट इंडीज़ के साथ। श्रीलंका भी न्यूजीलैंड को टेस्ट मैच मार के गई है और अब वेस्ट इंडीज़ को उन्होंने टी ट्वेंटी I भी मार दिया टू वन से। अब शायद तीन ओडीआईज बचे हैं। ये West Indies tour to Sri Lanka है, तो श्रीलंका ने भी स्पिनिंग ट्रैक पे फोकस किया हुआ है। डैरन समी ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में बोला कि श्रीलंका ने अच्छा यूज़ किया अपने होम ग्राउंड का या होम कंडीशंस का, और न्यूजीलैंड ने भी ये बात बोली थी कि स्पिनिंग ट्रैक्स को प्रेफर किया गया श्रीलंका में। सो, मैं ये समझता हूँ कि ये एडवांटेज पाकिस्तान के अलावा सबको था कि होम को अच्छी तरह यूज़ किया। खैर इस बारे में हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं। अब और चीज़ों में ये आता है कि women T twenty world cup चल रहा है। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में the most obvious team Australia बाहर हो चुकी है। न्यूजीलैंड और साउथ अफ्रीका का फाइनल है कल, और कल मतलब ट्वेंटी फर्स्ट अक्टूबर को, और न्यूजीलैंड और साउथ अफ्रीका में दोनों कोई भी वर्ल्ड कप नहीं जीता है वुमेन्स में। तो let's see क्या होता है। साउथ अफ्रीका के ज़्यादा चांसेस लगते हैं कि उसने ऑस्ट्रेलिया को हराया था और न्यूजीलैंड ने वेस्ट इंडीज़ को हराया था, तो I assume कि साउथ अफ्रीका को ये वर्ल्ड कप उठा लेना चाहिए। ऑल दो साउथ अफ्रीका शायद लास्ट टू या थ्री ईयर्स में दूसरी दफ़ा फाइनल में पहुंचा है और न्यूजीलैंड को फाइनल में पहुंचे हुए ग्यारह साल से ज़्यादा हो चुके हैं। तो let's see कौन जीतता है, मगर at the end good game. South Africa और ऑस्ट्रेलिया वाला गेम भी बहुत अच्छा था। एक्सपेक्टेड इस दफ़ा इंडिया ने जितना अपने वुमेन वर्ल्ड कप स्क्वाड पे काम किया था, I thought that कि वो थोड़ा सा आगे बढ़ पाएंगे। I think so group stages में ही बाहर हो गए थे पाकिस्तान और इंडिया। बाकी और क्या चल रहा है, और ये चल रहा है ईरानी कप मुंबई जीत चुकी है। बेसिकली मैच ड्रॉ हो गया था। आपको पता है ईरानी कप की हिस्ट्री क्या रही है कि मुंबई बहुत ज़्यादा जीती हुई है, मगर I think so उन्होंने अपनी कुछ ट्वेंटी सेवन ईयर्स का कुछ रिकॉर्ड तोड़ा है और ईरानी कप में मुंबई फर्स्ट इनिंग में जीतने की वजह से वो कप जीत गया अगेंस्ट ऑल इंडिया। इसके अलावा वर्ल्ड कप चैम्पियन लीग चल रही है जिसमें कनाडा भी टॉप पे चल रहा है और नेदरलैंड्स नीचे आ चुका है। उस कनाडा, यूएसए और फिर शायद नेदरलैंड्स चौथे नंबर पर है। बीच वाली थर्ड टीम मैं भूल रहा हूँ, मगर कनाडा बारह मैच खेला है, नेदरलैंड्स आठ मैच खेला है, तो I think so Netherlands ऊपर आ जाएगा। बहुत तेज़ जिस तरह से क्रिकेट चल रही है अभी इस इस हफ्ते में, लास्ट हफ्ते हमने वीडियो नहीं बनाई थी, मगर इसी हफ्ते में रोज़ बैठ के कुछ ना कुछ नया चेंज था। कहाँ एक वीडियो का टॉपिक डिसाइड करते थे कि पाकिस्तान जो है वो अपने डाउनफॉल की तरफ जा रहा है टेस्ट मैचेस में, और अगले मैच में पाकिस्तान जीत जाता है इंग्लैंड से। तो बहुत डायनामिक क्रिकेट चल रही है, कौन परफॉर्म कर रहा है कौन परफॉर्म नहीं कर रहा, इसका एट the same day पता चल रहा है। मतलब अभी की जो प्रिडिक्शन है वो कोई प्रिडिक्शन नहीं है, वो बस लोगों ने गैस किया हुआ है। क्रिकेट हमेशा से गैसिंग गई है, कोई भी चल सकता है, कुछ भी हो सकता है वाला हिसाब किताब है। तो let's see. मगर इस वीडियो में हम चीज़ें समराइज करके इसलिए बताते हैं कि बंदा एक दफ़ा वीडियो देखे उसको पूरे क्या क्या क्रिकेट में चल रहा है उसको पता चल जाए। इसके अलावा कोई स्टैटिस्टिक्स आपको समझनी हो या कोई रिकॉर्ड्स के बारे में उससे बात करनी हो तो ज़रूर कमेंट्स में बताएं और हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। Thank you so much.